जी शिक्स क्लास फिजिक्स का कलम ने यहां तक रिट कर लिया था ठीक है उसकी प्रॉपटीस के बारे में बढ़ा कि जो मैटर होता उसके दो प्रॉपटीस एसेंशल होती है जैसे कि मैटर अकूपा इस पेज एंड मैटर हैस मास तो आज हम करेंगे अक्टिविटी नंबर फ आट एक काम करो अपने गर में एक काच का गलास में पानी भर दो पानी अग्जांब आफ तुझा पानी लगा लो ठीक है पनी के साहथ या मारकर के साथ गलास के बाहर उपर हो अपर्वरी साइड एक आप मारक लगा लगाने के एक चमच ठीक है एक घमक शुगर है यह एपसें आज पान invent जो पानी में डालोगे तो उसको अच्छी दर डा से बायाने के बाद जो मिक्स भू divis जाएगे थीक है शुगर् यह वह सॉल्ट है वह मिक्स अप हो तो ग्लास में वो वाटर कैसे होगा ऐसी होगा ना छोटे-छोटे वाटर के मौलीकुल जैसे पड़े होएगे ठीक है तो जो सौट है वो कहां पे लाई कर देए salt के जो particles है वो इन molecules के बीच में जो space है ना वहां पर आप क्या करेंगे वो space को cover up करेंगे ठीक है जो water के molecule के बीच में space है वहां पर आपके salt के या फिर sugar के particle जगह को क्या कर लेंगे space को cover कर देंगे तो इसका meaning जो matter है वो आपके शोटे-शोटे particle से मिलके बना होता है next हम करेंगे a molecule is the smallest particle of the substance which can independently exist in nature जो molecule होता है वो सबसे शोटे काई ठीक है smallest particle है जो independently मतलब अजाद है नेचर में कुद्रत में एदर उदर घूम सकता है और जो molecule है वो आगे किन से बना होता smaller particle से मिलके बना होता है atom से उसका meaning जो atom है वो सबसे चोटा particle है ठीक है सबसे चोटा particle के हम क्या बोलते है atom होते है और जो atom से मिलके for example यह एक molecule बन गया तो यह हवा में independently exist कर सकता हवा में रह सकता नहां कि जब एक atom नहीं रह सकता हवा में ठीक है उसको किसी के साथ attach करना ही होएगा ठीक है किसी और के साथ वो combined form में रहेगा बट जो molecule है वो क्या है इंडिपेंडेंटली हवा में exist कर सकता है molecule में contain one or more atoms वही लिखा हो कि molecule में हो सकता है कि एक यहां फिर एक से ज्यादा क्या होएंगे atoms आपस में bonded together होएंगे आपस में बंदे होएंगे for example water molecule for example आप water की बात कर लो पानी की बात कर लो ठीक है हम्याद आप क्रेंगे क्रेक्रइक्रेडिक्स का मिणिंक विशेष्टनायं matter particles की matter के particles है उनकी विशेष्टनायं क्या होती है जैसे अमें यह तो पता ही है कि जो material है जो तिन से मिलके बना होता जैसे आपक्या मोलीक्यूल्स बहुति है अ मोलीक्युल्स साइज इनका जो साइज है वह बहुत ज़्यादा क्या होता है सिंगल मॉलिकुल के हमें इतना ज़्यादा स्मॉल होता कि हम अपने आई से देख भी नहीं सकते इतना क्या होता है एक सेंटीमेटर ठीक है और सेंटीमेटर अगर हम एक से एक लाइन से लेके दूसरी लाइन तक जाएंगे एक मिलिके है इस मिलिके का भी आगे बर बहुत है सिर्फ इतना इसको को चार्प dunno मिलिईटर का एक इससा जो पर्टिकल का साईज होता और इस से ज़्यादा होता होता है तो हम देख पाएंगे अव सब आएन देख पाएंगे मिलिश हr the matter फैश का का स्फेस between them और जो matter है उसके particles होती उनमें space होती जैसे कि हम नहीं यहां पर बात करें कि जो water के आपके molecules है glass में वो ऐसे पड़े हैं ठीक है अगर आप उसमें sugar mix करोगे तो वो sugar के जो particles हैं वो कहां पर आगे जगा कवर करेंगे जो इनमें space है तो उसका स्पेस को आप क्या बोलते हो intermolecular space जैसे एक घर से दुसे घर की जो space होती है ठीक है यहां पर एक molecule से दूसे molecule की जो space है उसे आप क्या बोलते हो intermolecular space इंटर का मिनिंग बीच में molecular मतलब molecules के बीच वाली space को आप क्या बोलते हो intermolecular space आपके third property है the matter particles are in state of continuous motion वो continuous मुशन यहां मर्मेशा है वह सक्ते में इसके लिए कल को एक अक्टिविटी करेंगे को